अब हम नए स्टॉक्स को देखते हैं, बट इससे पहले मैं आपको बता दूं, मैं आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूं, तो कोई भी ट्रेड अगर आप एक्चुअल ट्रेड लेते हैं ना तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार बात करके देखें, देन आप इनिशिएट करें। First one is IndusInd bank. ये बहुत ही सिंपल ट्रेड लगा मुझे। एक ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट का रीटेस्ट कंप्लीट हुआ, और इसमें मज़े वाली बात ये थी कि ना, जब जैसे कि लास्ट डे निफ्टी हमारा करेक्ट कर रहा था, निफ्टी के अंदर एक करेक्शन आया, बट इसके अंदर फिर भी एक बुलिशनेस दिखा मुझे। तो इस साइन से हमें ये पता चलता है कि अल्टीमेटली जो बायर्स हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं इसको लेके। प्लस मैंने इसका कुछ डेटा चेक करा कि इसके रिजल्ट्स भी अच्छे आए थे, क्वार्टरली रिजल्ट्स, इस वजह से इन्वेस्टर्स अभी इंटरेस्टेड हैं इसके अंदर, तो इसका हम बेनिफिट ले सकते हैं। तो ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट हो गया और अच्छी कैंडल बनी है यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हो बुलिश कैंडल बनी है, तो ये भी एक गुड साइन है। ये काफ़ी ट्रेंडिंग स्टॉक है, तो बाकी चीज़ें हम चार्ट पे देखते हैं। This is the chart of IndusInd bank, और यहाँ पे इस लेवल का कितने टाइम टेस्ट हुआ, one time, two time, three time, four time, यहाँ पे फिफ्थ टाइम फाइनली इसने ब्रेकआउट दे दिया था। अब ब्रेकआउट के बाद अब देखोगे यहाँ पे इसने यहाँ पे रीटेस्ट भी कंप्लीट कर लिया, और रीटेस्ट जब कंप्लीट करा तो यहाँ पे वॉल्यूम्स भी अच्छी बनी थी। One time, two time, three time, four time, fifth time इसने फाइनली ब्रेकआउट दिया और उसके बाद इसने रीटेस्ट भी कंप्लीट कर दिया। प्लस ये uh, काफ़ी ट्रेंडिंग है अभी, ऐसे देखा जाए तो ये ट्रेंडिंग मोड में है। उसके बाद ये थोड़ा सा पॉज लिया है यहाँ पे, प्लस अगेन यहाँ पे एक्टिव हो गए हैं बायर्स, तो इसका हम बेनिफिट ले सकते हैं। सबसे पहले तो एंट्री हमारी तब बनेगी जब इसके अंदर यहाँ पे इस हाई का ब्रेकआउट होगा। आप मेरी बात ध्यान से सुनना, क्योंकि कोई ऐसी गलतियां मत कर लेना, क्योंकि मार्केट अभी क्रूशियल जोन पे है। ये वाली जो हाई है ना इसका, इसका जब हाई टूटेगा उसके बाद ही हमारी एंट्री बनेगी। एक सिनेरियो, दूसरा सिनेरियो यहाँ में भी यहाँ पे पुल बैक आए उसके बाद टूटे, कुछ भी हो सकता है, बट ये हाई इसका एबव, इसके हाई एबव भी आपको इनिशिएट करने हैं एंट्री वगैरह के। अब जो एसएल बनेगा ना, जैसे कि यहाँ पे आप लगा लो, यहाँ पे एक कैंडल बनी, हमने यहाँ पे इसके हाई टूटने पे एंट्री ली। सिंपल इस कैंडल का लो यहाँ पे कहीं नीचे आप ऐसे वन टू सिक्स जीरो का आप एसएल लगा सकते हो एक राउंड फिगर में। पहला टारगेट हमारा है यहाँ पे, जैसे कि सपोज आप इस हाई पे आपने इनिशिएट करा तो हमारा ये एसएल हो गया, जो कि अराउंड फोर परसेंट के अराउंड समथिंग, फोर सवा फोर परसेंट के समथिंग हमारा एसएल रहेगा। और जो टारगेट रहेगा ना यहाँ पे साढ़े चौदह सौ रुपये का, यहाँ पे इस वाले लेवल का। बाकी के टारगेट्स वगैरह मैं अगर जैसे ही ये हिट होगा उसके बाद बाकी देखेंगे हम आगे का टारगेट, जो को हमारे TELEGRAM पे आप एक्टिव रहना। ये हमारा हो गया first trade. Second one is KPR mill. KPR mill में अगेन मैं पॉजिटिव हूँ काफ़ी अभी तक। क्यों? क्योंकि आपने तो रेड कैंडल से you know बहुत सारे लोग घबरा गए होंगे, बट मैं अभी स्टिल काफ़ी पॉजिटिव हूँ इसके अंदर।
क्योंकि ये जो कंसोलिडेशन वाला फेज था ना, ये बहुत दिनों का था। आपको पता है 413 डेज का कंसोलिडेशन फेज था जिसका ब्रेकआउट हुआ है, और जब ब्रेकआउट हुआ तो गुड वॉल्यूम्स के साथ हुआ है। ये हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ था। तो इसमें हमने फर्स्ट टारगेट भी अचीव करा, बट मैं इसमें और क्वांटिटी ऐड करने वाला हूँ। मैं ये अपना बता रहा हूँ, आप लोगों के अपने डिसीजंस अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ बैठ के लेना है, ठीक है। मैं अपना बता रहा हूँ। तो इसमें ऐसा मैं क्या देख रहा हूँ, इसमें मैं देख रहा हूँ कि वीकली टाइम फ्रेम पे ये इतना बड़ा कंसोलिडेशन फेज का जब ब्रेकआउट हुआ ना, तो वो ये हमें जो प्रॉफिट देगा ना, वो एक जो छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं देने वाला। बाकी चीज़ें हम चार्ट पे देखते हैं। This is the chart of KPR mill, और यहाँ पे uh, जैसे मैंने आपको बताया कि इस वाले एरिया का ब्रेकआउट हुआ और वॉल्यूम्स अच्छी बनी है कंपैरेटिवली जितनी भी अभी वॉल्यूम्स आसपास की बनी थी ना, सबसे हायर वॉल्यूम है। That means कि यहाँ पे बड़े प्लेयर्स तो आ चुके हैं, धीरे धीरे एक्युमुलेट कर रहे हैं। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, जब आप डेली टाइम फ्रेम पे आओगे, इससे पहले मैं आपको टारगेट्स बताता हूँ। तो सबसे पहला टारगेट तो हमारा यहाँ पे अचीव हो गया है इस वाले लेवल का। सेकंड टारगेट हमारा ये है इस वाले लेवल का, एंड थर्ड टारगेट हमारा ऑल टाइम हाई है। अब मैं आपको डेली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ कि इसमें क्या हुआ है। ये जो लास्ट टाइम जब निफ्टी करेक्ट कर रहा था तो ये नीचे आ गया काफ़ी। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये तो नीचे आ गया, फिर मैं आपको क्यों बता रहा हूँ। जैसे ये नीचे आता है ना ऐसी ऐसी कंपनीज, तो हमें एक अपॉर्चुनिटी होता है, हम नीचे से और ऐड कर सकते हैं क्वांटिटी, हम एवरेज अप करते चलेंगे और उसको राइड करेंगे। मेरा ऐसा पर्सपेक्टिव होता है किसी भी swing trading को करने का। आप लोग अपना पर्सपेक्टिव जरूर से CMENT में बताएं। हम क्या करेंगे, एवरेज अप करते चलेंगे उसको, ठीक है, और पूरा प्रॉफिट लेंगे, अच्छे से राइड करेंगे। और ये छोटी मोटी कैंडल से हम घबराएंगे नहीं, क्योंकि 2% का जब रेड कैंडल बनी तब तो आपको लग रहा है पता नहीं क्या हो गया। जब आपका 4%, आप देख सकते हो यहाँ पे जब 4%, मोर देन 4% का मूव आया एक दिन के अंदर, तब तो आप खुश हो रहे थे। नहीं, ऐसे नहीं, आपको न्यूट्रल रहना है। मैं मानता हूँ कि रेड कैंडल से डर लगता है हमें, ग्रीन कैंडल से बहुत अच्छा पॉजिटिव वाइब मिलता है, I know that, but क्या कर सकते हैं, अगर हमें अच्छे से ट्रेड करना है तो हमें दोनों पार्ट देखना पड़ेगा, क्योंकि ये ट्रेडिंग है, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। बाकी वेल एंड गुड है, क्योंकि आप या अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप मेरे वॉल्यूम एनालिसिस वाली वीडियो देखे ही होंगे। यहाँ पे जब मार्केट ऊपर गया तो यहाँ पे देखो कितनी बड़ी बार्स बनी, बट जैसे ये नीचे आया ना लास्ट टाइम, उसके बाद ये देखो इसके कंपैरिजन में ये कितनी बनी है, आधी बनी है। तो घबराना क्यों है, आपको साफ पता चल रहा है कि यहाँ पे जो बायर्स है ना वो काफ़ी एक्टिव है, सेलर्स उसके सामने कुछ भी नहीं है, उसको मसल देंगे। अगर आपका टाइम फ्रेम थोड़ा सा ज़्यादा होगा, अगर आप थोड़ा ज़्यादा दिन का सोचेंगे, तब आपके प्रॉफिट अच्छे बनेंगे। बाकी वीडियो कैसी लगी ज़रूर से CMENT में बताना। और अभी जो आपने देखा हुआ था व्हाट्सएप पेड कम्युनिटी है हमारा एक, तो अगर उसमें आप ज्वाइन होना चाहते हो तो हमारी टीम को आप मैसेज कर सकते हो। मैसेज करने के लिए आपको यहाँ पे टेलीग्राम में आना है। टेलीग्राम में बाय the way आप देख सकते हो कई सारे ट्रेड्स होते हैं, जैसे कि बजाज फाइनेंस के अंदर मैंने अच्छा मूव कैप्चर करा था, ये मेरा एक पोजिशनल ट्रेड था। बाकी सारे अपडेट्स वगैरह सारे यहाँ पे मैं टेलीग्राम पे डालता हूँ। पेड कम्युनिटी के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आना है और नीचे आपको यहाँ पे मिल जाएगा हमारा पर्सनल आईडी। इस पे आप मैसेज करोगे ना तो हमारी टीम है, तो हमारी टीम से आप बात कर सकते हो, सारा प्रोसेस जान सकते हो। तो बेल आइकन जरूर से प्रेस करके रखना। Thanks for your valuable time.